तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए Orient Green Power Company Limited का complete share analysis. जानेंगे इस video me हम इस कंपनी का कंप्लीट फंडामेंटल को और video के अंत में हम ये डिस्कस करेंगे कि हमें इस वक्त इस कंपनी पे निवेश करना चाहिए कि नहीं, और इस कंपनी के ऊपर निवेश करने के लिए हमें विकास दुबे जी ने हमें कमेंट किया था, ठीक है। सो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से video बना सकें। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं इस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट से। तो कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट अगर देखेंगे, यहाँ पे देख सकते हो कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट मैं आपको दिखा देता हूँ। मार्च 2023 का फ्रेश क्वार्टरली रिजल्ट है और यहाँ पे कंपनी का जो है देख सकते हैं आप, रेवेन्यू पे कंपनी को 17% का ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट हुआ है, 40% कंपनी नेट इनकम में प्रॉफिट में है, अर्निंग पर शेयर में कंपनी 38% प्रॉफिट में है इस साल में, नेट प्रॉफिट में कंपनी को लगभग 50% का प्रॉफिट हुआ है इस साल में, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में कंपनी जो है प्रॉफिट में है नब्बे परसेंट के आसपास, 11% का कंपनी को कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू पे भी प्रॉफिट हुआ है। तो ओवरऑल यहाँ पे सब कुछ ठीक ठाक देखने को मिल रहा है, बट यहाँ पे मैं आपको टोटल फिगर्स भी बताने वाला हूँ। तो हम लोग सबसे पहले अभी इस कंपनी का जो फंडामेंटल को एक बार समझ लेते हैं। तो मैं आपको लेके आ चुका हूँ स्क्रीनर डॉट इन पर, ठीक है। ये कंपनी जो है इंडिपेंडेंट कंपनी है, ये रिन्यूएबल एनर्जी और पावर, पावर प्लांट का जो है ये कंपनी, तो पावर सेक्टर का एक अच्छा स्टॉक्स है। इसका टोटल मार्केट कैप देख सकते हो 856 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। करंट शेयर प्राइस साढ़े चौदह रुपये का हो चुका है। लोएस्ट प्राइस रहा इस साल में, हाईएस्ट प्राइस रहा इस साल में तेरह रुपया तीस पैसा और यहाँ पे लोएस्ट प्राइस देख सकते हो सात रुपया सत्तर पैसा। यहाँ पे प्राइस अर्निंग रेशियो का नंबर्स कंपनी का जो है थोड़ा सा बढ़ चुका है, तो आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे आपको इस वक्त प्राइस अर्निंग रेशियो थोड़ा सा रिस्की नज़र आएगा। बुक वैल्यू देखेंगे कंपनी का बुक वैल्यू सात रुपये का है और ये कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता है। इसका return on capital employed, return on equity का नंबर प्लस में ज़रूर है, बट ये नंबर काफ़ी नहीं है, थोड़ा सा और बेटर नंबर होना यहाँ पे एक्सपेक्ट करता था लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप निवेश करना चाहते तो। फेस वैल्यू कंपनी का दस रुपये का है। तो यहाँ पे और क्या क्या चीज़ें हैं देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कंपनी का सेल्स ग्रोथ, ठीक है। जो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं हम लोग उसी चीज़ को एक बार देख लेते हैं। तो सेल्स ग्रोथ में कंपनी को साढ़े छः परसेंट के आसपास जो है year on year company minus पर चल रहा है और यहाँ पे प्रोमोटर्स का होल्डिंग जो है साढ़े बत्तीस परसेंट का है। और इसका मैं आपको दिखा देता हूँ इस कंपनी का प्रोमोटर्स का होल्डिंग जो है यहाँ पे लगभग सोलह परसेंट का बीते तीन साल में घटा चुका है प्रोमोटर्स, ठीक है। और यहाँ पे कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट एक बार देख लेते हैं, स्टैंड अलोन नंबर। तो कंपनी को मार्च 2023 के क्वार्टरली रिजल्ट पे देखेंगे, यहाँ पे देख सकते हो एक्सपेंस हुआ है 23 करोड़ का, सेल हुआ है 44 करोड़ का। तो नो डाउट कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है। यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट में कंपनी को जो प्रॉफिट हुआ है वो 22 करोड़ का। यहाँ पे 2022 के देखेंगे तो यहाँ पे सॉरी ये ईयर ऑन ईयर है, तो यहाँ पे इस साल में कंपनी को अच्छा खासा मुनाफा हो चुका है। तो यहाँ पे पिछले पिछले साल मार्च 2022 तक देखेंगे, यहाँ पे सॉरी दिसंबर 2022 तक तो 9 करोड़ प्रॉफिट प्रॉफिट था, 9 करोड़ से कंपनी जो है 22 करोड़ पे आ चुका है।
यहाँ पे नेट प्रॉफिट दिखा देता हूँ। नेट प्रॉफिट में कंपनी को लॉस हुआ है इस साल में 20 करोड़ का। पिछले साल में कंपनी को 10 करोड़ प्रॉफिट में था, उससे पहले साल में 34 करोड़ प्रॉफिट में था, ठीक है। तो ईयर ऑन ईयर थोड़ा सा नेगेटिव जरूर है। मैं आपको इसका ईयर ऑन ईयर दिखा देता हूँ। एक्चुअली कंफ्यूज था मैं, वो क्वार्टरली था, ये जो है ईयर ऑन ईयर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस साल में कंपनी का एक्सपेंस हुआ है 87 करोड़ का और सेल हुआ है 258 करोड़ का। 171 करोड़ कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट में इस साल में प्रॉफिट में है। 2022 तक कंपनी 224 करोड़ प्रॉफिट में था, तो प्रॉफिट थोड़ा सा ज़रूर घट चुका है, बट यहाँ पे कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट में फाइनली प्रॉफिट में ही है। पिछले साल में कंपनी 36 करोड़ प्रॉफिट में था, इस साल में कंपनी 33 करोड़ प्रॉफिट में है। ईयर ऑन ईयर थोड़ा सा घट चुका है, बट तीन साल का लंबा देखेंगे तो कंपनी 57 करोड़ माइनस पर था, उसके बाद 36 करोड़ प्रॉफिट में आ चुका है, अभी 33 करोड़ प्रॉफिट में है। रिन्यूएबल एनर्जी का जो भी सेक्टर का जो भी शेयर्स था उसमें थोड़ा सा अप डाउन ज़रूर चल रहा था, बट अभी सब कुछ ठीक ठाक नज़र आ रहा है। यहाँ पे कंपनी का सेल्स ग्रोथ देखेंगे, सेल्स ग्रोथ नेगेटिव है, यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ भी नेगेटिव है। बाकी सी ए जी आर बहुत अच्छा नहीं है, एवरेज है। रिटर्न ऑन इक्विटी भी नेगेटिव है। तो कुछ अच्छा और कुछ नेगेटिव पॉइंट भी देखने को मिल रहे हैं हमें। फाइनली शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे, यहाँ पे thirty two point fifty three percent का जो है प्रोमोटर्स के पास होल्डिंग है। यहाँ पे एफ आई एस लगभग निकल चुका है। डोमेस्टिक इन्वेस्टर के पास साढ़े तीन परसेंट के आसपास होल्डिंग है। कुल मिला के सिक्सटी फोर परसेंट का होल्डिंग जो है पब्लिक के आसपास है, सॉरी पब्लिक के पास है, ये सिक्सटी फोर करोड़ के आसपास परसेंट के आसपास, ठीक है। एक्चुअली साउंड हो रहा है इसके लिए बाहर से मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ थोड़ा सा। तो इस तरह की कंपनियों में फंडामेंटल हमने देख लिया, ठीक है। फंडामेंटल बहुत अच्छा नहीं है लेकिन बहुत ख़राब भी नहीं है, एवरेज ठीक ठाक चल रहा है। यहाँ पे कंपनी फ्राइडे के दिन एक परसेंट के आसपास रिटर्न दिया है। इस हफ्ते में कंपनी लगभग कंसोलिडेट पे अपना बिजनेस कर रहा है। मंथली चार्ट पैटर्न देख लेते हैं एक बार। मंथली चार्ट पैटर्न के मुताबिक कंपनी ने एक अप ट्रेंड का चार्ट पैटर्न बना चुका है। इस महीने में लगभग साढ़े चार परसेंट का जो है रिटर्न दिया है। और यहाँ पे सिक्स मंथ का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो सिक्स मंथ से कंपनी काफ़ी रिकवर कर चुका है, ठीक है। ये एक रेंज बनाया था छः महीने में कंपनी ने, इस रेंज को फाइनली तोड़ के कंपनी ऊपर आ चुका है। तो अभी इस रेंज के आसपास है। अगर इस रेंज को तोड़ के ऊपर जाता है तो कंपनी एक उम्मीद कर सकते हैं हम कि आने वाले दिनों में और भी कंपनी ऊपर जा सकता है। वन ईयर का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो बीस परसेंट का कंपनी ने रिटर्न दिया है, इस हाई के आसपास लगभग आ चुका है। तो यहाँ पे कंपनी को एक सपोर्ट लेना ही है, रेजिस्टेंट फेस कर रहा है एक्चुअली। इस हाई को अगर तोड़ के निकलता है तो उम्मीद करेंगे इसके बाद कि कंपनी जो है ऊपर जाएगा। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहते हैं तो इसे होल्ड करने दीजिए, ठीक है। एक ये ये रेजिस्टेंस अगर क्रॉस करके ऊपर जाता है तो कंपनी डेफिनेटली ऊपर जाने की पूरा चांसेस है। बाकी दोस्तों निवेश करने से पहले आप अपनी तरफ से भी हर चीज़ प्रॉपर रिसर्च कर लेना, क्योंकि हम सिर्फ एक आइडिया एक सिर्फ एनालाइज कर सकते हैं, बाकी जो है वो तो कोई नहीं बता सकता है कि आने वाले दिनों में क्या होगा।
मैक्स फाइव ईयर का देखेंगे पचास परसेंट का कंपनी ने रिटर्न दिया है। मैं बीते पाँच सालों में लगभग सबसे ज़्यादा हाई पे है, यहाँ पे हाई जा चुका था लेकिन ये सस्टेन नहीं कर पाया, तुरंत के तुरंत नीचे आया। बट यहाँ पे जो है इस वक्त कंपनी सस्टेन किया है, लॉन्ग टर्म के लिए सस्टेन किया है, तो उम्मीद कर सकते हैं यहाँ से कंपनी ऊपर जाने की चांसेस है। मैक्स टू मैक्स देखा जाए तो दोस्तों अभी भी कंपनी जो है सेवेंटी फाइव परसेंट का जो है नीचे गिर चुका है कंपनी। और यहाँ पे कंपनी लिस्टिंग हुआ था पैंतालीस रुपये के आसपास दो हज़ार दस में। दो हज़ार दस के बाद कंपनी इस प्राइस में कभी नहीं जा पाया, हमेशा उसके नीचे ही बिजनेस कर रहा है। तो कंपनी का शेयर प्राइस हमेशा नीचे ही नहीं रहता है, ठीक है, हमेशा ऊपर भी जाएगा, लेकिन ऊपर जाएगा तो हमेशा ऊपर ही नहीं जाएगा, नीचे भी आएगा। शेयर प्राइस, शेयर बाज़ार ऐसे ही चलता है, ठीक है। तो आप दोस्तों आपको क्या लगा इस कंपनी को लेके, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताना। और video यहीं वाइंड अप करते हैं, थोड़ा सा पीछे जो है साउंड हो रहा है जिसके कारण मैं video को और लंबा नहीं कर सकता हूं। तो मिलते हैं अगले video में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारी video को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।